Friends, दूद ही एक मात्र एक ऐसी चीज है जो अकेले ही संपूर अहार के बराबर होता है और यही वज़ा है कि पैदाईशी बच्चों को जो चीज सबसे पहले अहार के रूप में दी जाती है वो दूद ही होता है क्योंकि दूद कुनों का बंडार होता है अगर आप अपने शिरीर को चुस्त, दुरुस्त और तंदुरुस्त रखना चाते हैं तो इसके लिए आपको एकी सला दी चाती है कि आप रुजानत दूद का सेवन करें हेल्ट एक्सपर्ट्स का भी मानना है कि किसी कारण से दिल में अगर किसी वक्त का भोजन आप नहीं ले पाते हैं तो एक गिलास दूद का सेवन करके आप उसकी पूर्टी कर सकते हैं लेकिन अच्छी से अच्छी चीज़ का इस्तेमर अगर आप गलत तरीके से करते हैं तो उससे फाइदा होने की बजाए नुकसान पोचता है जिससे तब्यत भी बिगड सकती है गलत तरीके से दूद पीने से मैलाओं में कुटनी दुखनी की समस्या दीरे दीरे से शुरू होकर बढ़ जाती है इसके इलावा अपचन, पेट खराब, कब्स, स्किन एलर्जी जैसी समस्याई शुरू हो सकती है इसलिए दूद की सही मात्रा, पीने का सही समय, दूद गरम या ठंडा, दूद को किन-किन चीजों के साथ मिलाकर पीने से क्या-क्या फाइदे और क्या-क्या नुकसान होती है इसकी जानकारी होना बहुत जुरूरी है इसलिए आज की वीडियो में इसके बारे में जानेंगे तो शुरू करते हैं कि एक दिन में कितना दूद पिया जा सकता है उसके लिए पहले हमें यह जाना होगा कि दूद में क्या-क्या पाया जाता है दूद में विटामिन D, विटामिन B12, कालरी, प्रूटीन, कैल्शियम और पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कई शारीरिक और मांसिक परिशानियों को ठीक करने में मदद करता है दिन और रात दोनों समय गरम या ठंडा दूद पीने के अपने ही फायदे होते हैं वहीं हर उमर के लोगों के लिए दूद लाबदाइक होता है अगर दूद को सही समय पर सही तरीके से इस्तिमाल किया जाए तो यह पाचन क्लिया को ठीक करता है दिमागी ताकत को बढ़ाता है इससे हडियों और मासपेशों की कंसोरी, कब्स, रातों को नीन ना आना दिल से जुड़ी बिमारी चैसी समस्याओं में फायदा पहुँचता है इसके इलाबा यह चिकनी और स्वस्त वचा रखने में फायदे मन्द है दूद में कैल्शियम, प्रूटीन और विटामिन D की मातरा सबसे ज़्यादा होती है डेली एक से दो गलास दूद का सेवन करना काफी हो जाता है क्योंकि बागे के कैल्शियम, प्रूटीन और विटामिन D हमें दूसरे खाने से भी मिल जाती है लेकिन अगर ज़्यादा मेनत वाला काम या जिन करते है तो दूद की थोड़ी मातरा बढ़ाई जा सकती है हर किसी के लिए एक ही पैरामिटर सही नहीं होता दूद पीने का सही समय क्या है? वैसे तो दूद कभी भी पी सकते है लेकिन दूद पीने का बैस समय है रात को सोने से पहले रात को दूद पीना अच्छी नीन के लिए फाइदी मंद होता है यह मास पीश्यों को आराम देता है और मन में उपस्तित तनाव से लड़ता है रात में एक लास दूद पीने से गुर्दे में पत्री जैसे समस्या नहीं होती है रात को दूद पीने से सुबा खुल कर पेट भी साफ होता है इसके इलावा आप सुबा खाली पेट भी दूद पी सकते हैं पर जिन लोगों को खराब पाचन, गैस, कब्स या फिर दूद से किसी तरह ऐलर्जी नहीं है वे खाली पेट भी दूद पी सकते हैं खांसी और फ्लू से ग्रस्त लोगों को भी सुबा सबसे पहले दूद नहीं पीना चाहिए बच्चों को दूद दिन भर में कभी भी दिया जा सकता है बच्चों को अकसर सुबा दूद पीने को दिया जाता है ताकि उनका पाचन तंत्र इसे आराम से पचा ले इससे दिमाग तेज होने के साथ हड़िया भी मजबूत होती है दूद ठंडा पीना चाहिए या गरम इसको लेकर भी लोग बूद कन्फियूस रहते हैं कि क्या ठंडा या गरम दूद पीने से न्यूट्रिशनल वैल्यो अलगलग हो जाते हैं या एक ही जैसे रहते हैं एक्सपर्ट की माने तो इन दोनों ही तरह के दूद के अपने अपने फाइदे हैं दूद को ठंडा पीया जाए या गरम यह पूरी तरह से मौसम और समय पदने पर करता है ठंडा दूद दिन के समय या फिर गर्मी में पीना जादा पाइदे मन्द होता है इसके सेवन से बोडी की गर्मी खतम होती है और शरीर अंदर से ठंडा होता है ठंडा दूद में कैल्शियम इंटेक जादा होता है जिससे कई बार ठंडा दूद पीने से पेट में जलन और एसिडिटी में आराम मिलता है यही नहीं इसमें इलेक्ट्रोलाइट होने की वज़ा से यह बोडी को हाइड्रिट रखता है इसलिए रात के समय में ठंडा दूद नहीं पीने की सला दी जाती है ऐसा करने पर कफ और कोल जैसे दिक्कते आ सकती है इसके इलावा गरम दूद सर्दी के मोसम में तो अम्रित के समान होता है रात के वक्त गरम दूद शिरीर को गरम रखता है और ठंड से बचाता है दरसल गरम दूद को पचाना भी असान होता है गरम दूद के सेवन से डाइरिया, गैस जैसी डेजेशन रिलेटिड प्रॉब्लम से भी बचा जा सकता है गरम दूद में ट्रिप्लोफोन और मेलाटोनिंग पाया जाता है और इसमें मुझूद अमीनो ऐसीड गरम होने पर अक्टिव हो जाता है जिस वज़ा से अगर रात में गरम दूद पिया जाए तो अच्छी नीन आती है फ्रेंड्स, दूद किन-किन चीजों के साथ और कप-कप पीना चाहिए और कप-कप नहीं पीना चाहिए दूद को खाना खाने की तुरंत बात नहीं पीना चाहिए अगर हम खाना खाने की तुरंत बाद दूद पी लेते हैं तो इसका मतलब है कि एक टाइम में दो वक्त का खाना खा लेना जिससे पेट में भारिपन, आसिडिटी और पचन जैसे समस्याई शुरू होने लगती हैं इसलिए दूद को खाना खाने के दो घंटे बाद और सोने से आदे घंटे पहले पीना चाहिए दूद के साथ या तुरंत बाद खटे फलो का सेवन भी बिलकुल नहीं करना चाहिए जैसे कि संत्रा, आनानास, नीम्बू, कीवी आदे क्योंकि दूद के साथ-साथ इनके सेवन से पाचन सबंदी विकार, खट्टी डिकारे, पेट दर्द और तवचा से जुड़े रोग जैसे कि अलर्जी की तकलीफ हो सकती है दूद के साथ नमकीन और चटपटी चीजों का सेवन भी जादा नहीं करना चाहिए क्योंकि इस से भी पेट में ब्लोटिंग हो सकती है कुछ लोग दूद का इस्तिमल सेप और केले का शेक बना कर करते हैं पर जिन लोगों को पाचन की कोई समस्या नहीं है वे इसका इस्तिमल कर सकते हैं पर हैल्थ एक्सपर्ट की माने तो इसके साथ लेने की सला नहीं दी जाती है ऐसा इसलिए क्योंकि दूद और केला या अन्य फल पेट के लिए हैवी होते हैं जिसे पचने में समय भी लगता है इसलिए इसका सेवन आपको आलसी और ठका हुआ मैसूस कर सकता है इसके इलावा दूद में चीनी मिलाने से उसके पोशक तत्व नश्ट हो जाते हैं और दूद भारी हो जाता है दूद में शहद, हल्दी, शक्कर, आदी आप मिला सकते हैं जिससे दूद की गुड़नेस बढ़ जाती है दूद और मिठे फल के बीच आदे घंटे का अंतराल जरूर रखना चाहिए दूद नौनवेज, मचली या अंडे के साथ बिलकुल नहीं पीना चाहिए दूद को मचली से पहले या बात में सेवन कर लिया जाए तो शिरीर पर सफेद धब्बे हो जाते हैं हलांकि इसकी कोई पुष्टी नहीं है दूद की ठंडी और नौनवेज की तसीद गरम होने से इनका मिश्रन शरीर में असंतुलन पैदा कर सकता है इसलिए इनमें 2-3 घंटे का गैप जरूर होना चाहिए दूद को दही के साथ भी बिलकुल नहीं पीना चाहिए यह उल्टी, दस्ट, आसिडिटी, पेटले सूजन, ब्लोटिंग और गैस को ट्रिगर करता है फ्रेंड्स आपको यह सीच से जूड़ी जानकारी कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और बैट आइकन प्रेस करना न भूले ताकि आने वाली वीडियो की ऐसे ही नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तेल देन, स्टे ब्लेस्ट, स्टे स्माइलिंग